कोरोना के मद्धे नजर, प्राइवेट स्कूल संचालक काफी ज़्यादा फरिशान है और ऐसे में लगातार सरकार पर सवाल उठाय जा रहे हैं ऐसे में चन्रिगड में फेडरेशन आफ प्राइवेट स्कूल की और सिप्रेस कौन्फरस करके सवाल उठाय गए Federation of Private School के प्रेजिडेंट ने कहा कि एक साल से सभी सरकारी दफ्तर दुकाने खुली है लेकि स्कूल लॉकडाउन की स्थिति में है उन्होंने कहा कि देश खुला है धार्मेक सस्थान में भी लोग बड़ी संख्या में पहुँच रहे हैं बंगाल में रैलिया हो रही तो क्या बस बच्चे ही कोरोना फिला रहे हैं अगर हमारी नीव जबूत नहीं होगी तो देश का भविश्य किस देशा में जाएगा तो फेडरेशन और प्राइवेट स्कूल की और से प्रेस कॉन्फिस करके सरकार पर सवाल उठाए गया है करमचारी अधिकारी तमाम लोग पर रिश्वान नजर आ रहे हैं फेडरेशन और प्राइवेट स्कूल ने इसी कड़ी में प्रेस कॉन्फिस की और कहा कि एक तरफ धार्मिक संस्थान भी कुले हुए हैं बित एक साल से सरकारी दफ्तर भी खुले हुए हैं बाकी सभी वेवसाय, सरकारी दफ्तर और जाहें आप दुकाने ले, मौल ले वेवसाय हैं वो खुले हुए हैं पूरी तरह से खुले हुए हैं सिर्फ स्कूलों के ऊपर दुबारा ये प्रतिबंद लगा दिया गया है तो ये नदे मुने बच्चों के शिक्षा ही जो है क्या इसकी वज़े से ही करोना क्या बच्चे करोना फिलाते हैं इसकूल बंद कर दिये जाए